अब वो माला को मरने नहीं देगा, लेकिन मैं माला को चीने नहीं दूगी, वो कैसे, आजकल हर घर में नई नवेलियां, आख से चल कर राख हो जाती हैं, ये भी उसी तरह, वेरी गॉर्ड, तो फिर देर किस बात की, चितना सजाईए, लाश आती ही होगी, वो लोगागा है अरे भावी, आप यहाँ? भाई मैंने फोन कर दिया था कि बहू की तवियत खराब है, बेचारी दोड़ी चली आई माला, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हे गलत समझा, जिसे मैं पत्थर समझ रही थी, वो तो हीरा निकली राज, मेरी बेहन को पलकों पर सजा के रखना आप लोग बैठे, मैं चार बना कर लाती हूँ झाल देखो सवाल के अरे दीदी, तुम यहां कैसे? राज, सुना है, तुम्हे साप ने काटा था हाँ, तुम्हारी भावी ने, तुम्हारे इस भाई की जान बचा ली वरना अभी तक राम नाम सत्य हो गया होता लेकिन साप घर में आया कैसे? वकील साप, साप आपके कानून को नहीं मानता वो अपनी मर्दी से कहीं भी आजा सकता है राज, भावी कहा है? चाय बना रही है, मैं मिल कर आती हूँ अरे, सुधा देदी, आपको भाई? बस अभी अभी, लेकिन तुम अंदर क्या कर रही थी? देखो न, क्या बखवास माचिस है, एक भी तीली नहीं जल रही बेटी, ये लाइटर लेलो माला, देदो ये लाइटर मुझे, ये तुम से नहीं जलेगा तुम जाकर बैठो, चाय मैं बना कर लाती हूँ लाइटर कर दो पिपला झाँ कुम अध nuances नहीं नहीं से लाइटर को сам कर लाइटर को ये Πा खज़ती है лек हुम ऌन्योंन Betty वाच! रुक क्यों गए बर्खुरदार अपनी महबूबा का दामन ठामे हुए आगे बढ़िए अब हमारी आखों में आखें डाल के जवाब दीजिये क्या तुमने ये नहीं कहा था कि मैं किसी क्यूमत पे भी इस लड़की को नहीं अपनाऊंगा हाई कोर्ट में मुकदमा लड़ूँगा सुप्रीम कोर्ट तक जाओंगा कहा था और ये भी तो कहा था कि मैं साथ साल की सदा काटने को तयार हूँ मगर इस लड़की से हर्गिस शादी नहीं करूँगा ये भी कहा था तो फिर आज जा हो गया कौन सा तूफान उमन पड़ा कि जिस लड़की को हमारा खांदान अपने पेरों की धूल समझता है उसी को तुमने अपने सर पर बिठा जिया जिस लड़की ने हमें शेहर भर में बेहिज़त किया उसे तुम अपने बिठ में बसा बैठे जिस लड़की का रुटबा हमारे घर में एक नौकरानी से भी उचा नहीं होना चाहिए था उसे तुमने हमारे बराबरा कर ख़गा कर लिया क्यों राज क्यों वो मेरी भूल थी जिस के लिए मैं शर्मिंदा हूँ जिस भूल पर तुझे आज शर्म आ रही है वो भूल भी तू नहीं की थी खलत उस भूल के जिमदार भी आप हैं बचपन में जब मैंने माली की पीट पर कोड़े बरसाए थे तो आपने क्या कहा थे हम अमीर हैं यह हमारा पैदाशी हक है कि हम जोन करें जोन सहना उसका मुकद्दर है गरीब और अमीर कीखाई मेरे दिलव दिमाग में किसने खो दी आप ने पैसोगी तल्वार मेरे हाथों में इसने थमाई आपने इंसान को इंसाना समझने कि तालीम किसने दी आपने वा भान्जे वा वेरी गुड वेरी गुड तुम्हारी बातें सुनकर मुझे अफसोस नहीं हुआ बलके खुशी हुई कि तुमने बोलना तु सीखा अलफाज जरूर तुम्हारे है लेकिन जबान इस नागिन की है मामा जी तुम्हारी रगों में कल तक मेरी बहन का दूध और मेरे जीजाजी का खून दौरता था लेकिन इसने तो अपना पूरा जहर भर दिया तुम्हारे जिसमें जिस देवर ने कभी अपनी भावी से उची आवाज में बात नहीं की थी वही आज अपने बाप से बत्तमीजी कर वैठा सारे फसाद की जड़ ये है ये जिस दिन से इस मन्हूस ने इस घर में कदम रखा है कोशलिया जैसी नोकरानी हमारी चोकट पर थूख कर चली गई और मेरी प्यारी भाजी सुधा अगवान को प्यारी हो गई अरे जनम जली क्या तू पूरे खांदान को निकल कर ही जाएगी उठा कर फेंग दो इसे घर से बाहर खबरदार जो किसी ने भी क्या खरेगे तू मैं भूल जाओंगा कि आप मेरे बाप हैं और मैं आपका बेटा तो क्या मुझ पे हाथ उठाएगा तू सबसे पहले मैं इस फसाद की जड़ को बाहर निकलता हूं ऐसी घलती मत कीजिए कि लोग आपको राए बहादूर कहना छोड़ दें चलिए अब हम यहां नहीं रहेंगे माला, माला चलिए दोक्टर साब, मेरी माला बच जाएगी ना उसकी हालत बहुत नाजुक है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, बट वी आ ट्राइंग हलो इंस्पेक्टर खान यह, इंस्पेक्टर खान, मैं जुएल हॉस्पिटल से डक्टर सुश्मिता माथूर बोल रही हूँ, एक केस रिपोर्ट करवाना है, इंजिरी ओफ तर स्कल, केस बहुत सेरियस है, किसको चोट लगी है, मशूर इंडेसलिस्ट राई बहादूर जी की पाल सिकोरी मेरी माला के हत्यारो, वो तो मर गई, अब तुम भी जिन्दा नहीं रहोगे राज, माला कैसी है? राई साहब, आप फौरण मामा जी और शार्दा देवी को लेके शहर से बाहर चले जाएए मैं कोट में साबित कर दूँगा कि वारदात के समय आप लोग शहर में थे ही नहीं नहीं राई बहादूर के कानूनी दलाल, दे फोन मेरे बाप को राज मिस्टर राय बहादूर, अगर मेरी माला को कुछ हो गया, तो समझ लेना तुम्हारा छोटा बेटा मर गया साथ में बड़ा बेटा भी मर गया बाबुजी, क्या हुआ? जीजा जी, कुछ बोलते क्यो नहीं? राय बहादूर साथ, कहां जा रहे हैं? हास्पिटल लेकिन वहाँ जाने से केस उल्टा भी हो सकता है, और हो सकता आपको जेल भी हो जाए अब तो ठासी भी लग जाए तो कोई फरक नहीं पड़ेगा ये दौलत, ये हवेली, ये सब कुछ मैंने किसके लिए बनाया था अपने इंचाती पड़ाद कर उपर ले जाने के लिए नहीं, अपने बेटों के लिए, अपने जिगर के टुगड़ों के लिए, अगर वही नहीं रहे तो चीजा जी, राज ने कहा क्या? सिर्फ राज नहीं नहीं, मेरे दोनों बेटों ने, इस बरसों की मेहनत से बनाय हुई हवेली को, एक ही ठोकर में, रेक के घिरोने की तरह बिखेर दिया मेरे अंकार के मुँपर थूक दिया, कहने लगे, जाओ राए बहादुर, हम तुम्हारी आौलाद नहीं, खरीद सकते हो, तो अपनी दौलत से दो बेटे खरीद लो वाव उपर वाले, तूने आज एक ही ठोकर में, मेरी सारी दुनिया मिटा दी जीजा जी, जीजा जी, ये बुढधा तो सठ्या गया है, खुद तो मरेगा साथ में हमें भी जेल की चक्की पिसवाएगा वकील साब, अब आप भी कुछ करिये न, हम मेरे हाथ में कुछ नहीं रहा, सब कुछ माला के बयान पर डिबेंड करता है मतलब की हमारी जान अब माला की मुठी में कैद है? बिल्कुल डॉक्टर, कैसी है मेरी बहूँ? अभी कुछ नहीं का जा सकता, शायद ऑपरेशन करना पड़े तो कीजिए, दुनिया की बड़े से बड़े डॉक्टर सर्जन को बिलाईगे, जितने पैसे लगें लगा दीजिए देखिए, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं सिर्फ कोशिश नहीं, डॉक्टर, मुझे मेरी बहु चाहिए, मैं आपके पाउं पढ़ता हूँ, मैं आपसे भीक मंगता हूँ राय बहादर दौलत के बगार जी सकता है, वागर अलाद के बगार बिलकुल नहीं देखिए, प्लीज, समा लिये अपने आपको मुझे माला का प्यान लेना है आप बाहर इंतजार कीजी, जब यह होश में आ जाएगी मैं आपको बुला लूगी कहें इंस्पेक्टर साहब, मैं अपना बयान देना चाहता हूँ आज सुबा सुबा मेरा और माला का जगड़ा हुआ और घुसे में आके मैंने उसके सर पर इंस्पेक्टर साहब, गुनिगार यह नहीं, मैं हूँ यह आप लोग क्या, तुम चुप रहो जी, दोनों फासी पर खुदी चड़ते हैं तो चड़ जाने दीजे इनके मरते ही करोडों की दॉलत हमारी हो जाएगी हारामजादी, कितना बढ़ा कुऊ हैं तेरे अंदर जितनी भी दॉलत डाल दी चाहें, कभी भंता ही नहीं रमेश आप बीच में मत बोलिये डैडी, यही है वो चड़, जिसने इस खांदान की हर शाक को जहरीला बना दिया है अरे तु आरत नहीं, डायन है डायन मेरे डैडी का घमन टूटकर बिखर चुका है, लेकिन तेरी भूक अभी तक नहीं मेटी तु जैसी और तो धक्के वार कर घर से बाहर निकाल देना चाहिए Congratulations, माला की जान को आप कोई खत्रा नहीं, आप लोग उससे मिल सकते हैं बिलकुल नहीं जब तक इंस्पेक्टर खान माला का बयान नहीं ले लेता, आप लोगों में से किसी को भी अंदर जाने की जाज़त नहीं है करतार सिंग, मैं तुम्हेरा कुसूरवार हूँ, जो सजा चाहो दे दो माला, तुमारे सर पर ये चोट कैसे लगी? जी मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुम्हें किसने मारा? इंस्पेक्टर साहब, मुझे किसी नहीं मारा फिर ये चोट कैसे लगी है? सीडियों से उतर रही थी, पाओ फिसल गया तुम सच कह रही हो? जी माला का कहना है कि पाओ फिसल जाने से उसे चोट लगी है इसलिए अब कानून को किसी पर कोई शुबा नहीं आप लोग अंदर जा सकते हैं माला, मुझे माफ कर दो बेहन ऐसा मत कहो एक औरत से उसका सुहाग चीनने की जो मैंने कुस्ताखी की है वो तो माफी के काबिल भी नहीं है घरती इंसान ही करता है, भगवान नहीं शाबाश बेटी तुमने हम सब को माफ करके ये थाबित कर दिया के इंसान पैसों से नहीं परवरिश से बड़ा होता है अ देखा पुतर, उपर वाले के घर में देर है, अंदेर नहीं धार जी, मेरी शादी हो गई घर मिल गया, घर का सुक मिल गया बस एक ही शिकायत है लेकिन क्या पुतर? मेरी भारात नहीं आई ओए राय बादर, क्या बोलता है अब राजा की आएगी बारा अले राजा की आई है भारात मेरे आंगन्डे मैं आजा की आई है भारात मेरे आंगन्डे मैं का नाचू ही आके घमाल मेरे आंगन्डे आंगन्डे मैं राजाऑ今天ओन Ale град मेरे, अपस्जा प्रहль ड्री रारात में मैं आगन्डे आपरेतात अले अलीका हुआ ठाजाऑ घ्ल्लीड़ झाल-ग्रण में ऑचके बाजाऑ रारात रारत अजा प्र्णग है र может का रही कोंदो ठending सुन्ड़ झाल झाल